हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है The Terrace Kitchen में। आज मैं बना रही हूँ paneer ka paratha. इस पनीर के पराठे में एक छोटा सा ट्विस्ट मैं ऐड कर रही हूँ जिससे इसका टेस्ट बढ़ जाता है। सुबह के नाश्ते के लिए और बेटे के टिफ़िन के लिए मैंने सोचा है कि मैं paneer ka paratha बनाऊंगी। तो घर पर पनीर बचा हुआ है, घी बनाया था उसके बाद ये बनाया था। मलाई से कैसे मक्खन भी बन जाता है, पनीर भी बन जाता है, इस पर एक डिटेल वीडियो मैंने ऑलरेडी पोस्ट किया हुआ है। बस उसी प्रोसेस से बना हुआ ये पनीर है और इस पनीर को यूज़ करके मैं बना रही हूँ पनीर के पराठे। तो सबसे पहले हमें पनीर को क्रम्बल करना है इस तरह से, या फिर आप कद्दूकस भी कर सकते हैं। कुछ चीज़ों से ये Stuffing एकदम फटाफट बन जाती है। तो ख़ास चीज़ है अचार का मसाला। थोड़ा सा अचार का मसाला ज़रूर डालें, हल्की सी हल्दी, लाल मिर्च पाउडर। मैं यहाँ पर रेडीमेड Kitchen King Masala use कर रही हूँ। और साथ में डालेंगे हम कसूरी मेथी। कसूरी मेथी से भी बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। इसे हल्की सी क्रिस्पी होने तक आप तवे पर सेक सकते हैं या फिर एक से दो मिनट माइक्रोवेव कर सकते हैं। जब कसूरी मेथी भूनने के बाद थोड़ी सी ठंडी हो जाए, इसके बाद आप इसे क्रश कर लें। क्रश करने के बाद ये जाएगी Stuffing में। थोड़ा सा नमक टेस्ट के हिसाब से। अब इन सारी चीज़ों को हम मिक्स करेंगे। इसमें जो मैंने अचार का मसाला यूज़ किया है ये गोंदे के अचार का है। आप आम के अचार का, मिर्ची के अचार का, कोई भी जो आपका फेवरेट अचार हो उसका मसाला यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर मेरे पास है गेहूं का आटा जिसमें जाएगा थोड़ा सा नमक। मैं नॉर्मल आटा गूंद रही हूँ, आप इसमें थोड़ा सा तेल भी डाल सकते हैं ताकि पराठे और सॉफ्ट बने। पनीर की Stuffing भी सॉफ्ट होती है तो हमें मीडियम सॉफ्ट आटा गूंदना है, लगभग पनीर के जैसा। बहुत हार्ड आटा नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा सॉफ्ट भी नहीं। इन दोनों केस में जो Stuffing है वो बाहर आ सकती है। तो सॉफ्ट, मीडियम सॉफ्ट आटा हमें यहाँ पर चाहिए। आटे को अच्छे से गूंदने के बाद इस पर डालेंगे थोड़ा सा तेल। तेल लगाकर रखने से आटा Dry नहीं होगा। अब इस आटे को हम 10 से 15 मिनट कम से कम रख देंगे थोड़ा सा गूंद कर, और इसके बाद फिर से इसे हम गूंदेंगे। ऐसा करने से आटा एकदम चिकना और स्मूथ हो जाएगा। तो ये आटा रेस्ट करने के बाद मैं फिर से गूंद रही हूँ, काफ़ी स्मूथ ये हो गया है। इसकी लोइयाँ आप पहले ही बना सकते हैं या फिर टाइम पर भी बना सकते हैं। मैं यूज़ कर रही हूँ मेरा हमेशा का लोहे का तवा। ज़्यादातर मैं रोटी पराठे बनाने के लिए इसका यूज़ करती हूँ और कटलेट्स या फिर डोसा इस तरह की चीज़ें बनाने के लिए मैं नॉन स्टिक तवा यूज़ करती हूँ। अभी जो Stuffing होती है पनीर की, ये बहुत ज़्यादा आलू की तरह मशी नहीं होती है, इसलिए मैं इसके बॉल्स बनाकर नहीं रखती हूँ। वरना आपको तो पता होगा कि जब भी मैं आलू के पराठे या फिर उससे मिलती जुलती Stuffing बनाती हूँ तो पहले ही बॉल्स बनाकर रख देती हूँ। तो उन बॉल्स को फिर फटाफट पराठे में डालने में बहुत आसानी हो जाती है। पर पनीर की ये Stuffing आप चम्मच से आसानी से डाल सकते हैं। हल्का सा ऐसे लोई को प्रेस करें और फिर सूखा आटा लगाकर इसे पलट पलट कर बेलें। अगर आटे की कंसिस्टेंसी सही हो आपकी Stuffing के बराबर और साथ ही में आप इसे पलट पलट कर बेलेंगे तो Stuffing बाहर नहीं आएगी।
तवा अच्छे से गर्म हो गया है। अब एक साइड 10 से 15 सेकंड सेकने के बाद इसे मैं पलटूँगी और अच्छे से इसे सेकने दूँगी। जब ये सिक जाए तो इसे फिर से पलटेंगे और फिर लगाएंगे इस पर घी या फिर तेल। मैं यूज़ कर रही हूँ घी। अब घी कितना लगाना है ये आप पर डिपेंड करता है, ज़्यादा कम जैसा आप चाहें। तो घी को अच्छे से फैला दें, फैलाएंगे तो कम क्वांटिटी के घी में भी काम हो जाएगा। काफ़ी अच्छे से बढ़िया से पराठा फूल गया है। अगर ज़्यादा क्रिस्पी पराठा चाहिए तो आप पलटे से दबा दबा कर इसे अच्छे से दोनों साइड से सेक सकते हैं। तो ये पराठा तो रेडी हो गया है। मैंने बहुत ज़्यादा क्रिस्पी इसे नहीं सेका है। इसकी खुशबू बहुत अच्छी आ रही है, स्पेशली जो कसूरी मेथी है ना इसमें, जब वो भुनती है और घी के साथ जब भुनती है तो बहुत अच्छी खुशबू आती है। बस इसी तरह से मैं बाकी के पराठे भी बना रही हूँ। तो हमारे लिए नाश्ते में इस साइज़ के पराठे बनेंगे नॉर्मल, और राहिनी के लिए टिफ़िन में मैं छोटे साइज़ के पराठे बनाऊंगी। नॉर्मली ऐसा ही होता है कि जो भी रोटी या पराठे बनते हैं राहिनी के लिए छोटे साइज़ के बनते हैं और हमारे लिए नॉर्मल साइज़ के। गरम गरम पराठा। अब ये अचारी पराठा तो ऑलरेडी है, इसके साथ अगर अचार नहीं भी परोसा तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। अचार डालने की वजह से पराठे में एक बहुत अच्छा टेस्ट ऐड हो जाता है, जिसे हम कहते हैं ना अचारी पनीर की रेसिपी, वैसे ही ये अचारी paneer paratha है। गरम गरम पराठे और साथ में थोड़ी सी चाय, ये है एकदम परफेक्ट कॉम्बो। ये गया तीसरा पराठा। बस तीन मैंने बना लिए हैं और पराठे अब मैं बेलूंगी। तो हमारा ये जो नाश्ता है ये तैयार है, Achari Paneer Paratha.